अडानी ग्रुप को लेकर अमेरिकी रिसर्च कंपनी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट ने भूचाल ला दिया है। इस रिपोर्ट का ऐसा असर हुआ कि अडानी ग्रुप के शेयर रोजाना ताश के पत्तों की तरह गिर रहे हैं। अडानी ग्रुप की कंपनियों का मार्केट कैप 100 अरब डॉलर तक गिर चुका है और इसके साथ ही गौतम अडानी दुनिया के दूसरे सबसे अमीर शख्स का तमगा गंवाकर टॉप ट्वेंटी की लिस्ट से बाहर हो गए हैं। हिंडनबर्ग ने दो साल की रिसर्च के बाद 24 जनवरी को एक रिपोर्ट जारी की थी, जिसमें अडानी ग्रुप पर कई संगीन आरोप लगाए गए और यहीं से अडानी ग्रुप के बुरे दिन शुरू हो गए। अडानी समूह की 10 कंपनियों पर सबसे अधिक गाज गिरी है। रिपोर्ट जारी होने के बाद ग्रुप की इन 10 कंपनियों को आठ दशमलव छह सात लाख करोड़ यानी 107 अरब डॉलर तक का नुकसान हुआ है, जो कि एथियोपिया और केन्या जैसे देशों की GDP के आसपास है। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक इथियोपिया और केन्या की GDP 110 से 111 अरब डॉलर के आसपास है। बीते सात दिनों में अडानी ग्रुप की कंपनी अडानी टोटल गैस के शेयरों को सबसे अधिक उनतीस डॉलर की चपत लगी है। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के मुताबिक 24 जनवरी को जिस दिन हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जारी हुई, उस दिन अडानी की निजी संपत्ति 119 अरब डॉलर थी, जबकि पिछले साल सितंबर में अडानी की संपत्ति 150 अरब डॉलर का आंकड़ा पार कर गई थी। हिंडनबर्ग के रिपोर्ट आने के बाद अडानी की संपत्ति तेजी से घटी है। फोर्ब्स के अनुमान के मुताबिक फिलहाल अडानी की संपत्ति चौसठ दशमलव छह अरब डॉलर है। इसका सीधे तौर पर मतलब है कि सितंबर के बाद से अब तक अडानी पिचासी अरब डॉलर से अधिक की संपत्ति गंवा चुके हैं, जो कि एक तरीके से बुल्गारिया की सालाना GDP के बराबर है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जारी होने के बाद बीते छह दिनों से अडानी ग्रुप के जिन कंपनियों के शेयरों की चपत लगी है, उनमें अडानी ग्रीन एनर्जी है, जिसे सोलह दशमलव नौ पाँच अरब डॉलर का घाटा हुआ है। अडानी ट्रांसमिशन को सोलह दशमलव तीन छह अरब डॉलर, Adani ports and SEZ को सात दशमलव आठ नौ अरब डॉलर, अंबुजा सीमेंट को तीन दशमलव पाँच पाँच अरब डॉलर, अडानी विलमेर को दो दशमलव चार अरब डॉलर और एसीसी कंपनी के शेयर को एक दशमलव एक तीन अरब डॉलर का नुकसान हुआ है।
TV hundred Uttar Pradesh, Uttarakhand, Delhi, मंदिर दर्शन, बॉलीवुड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा। फैक्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।